और ऐसा कोई एंजाइम जो उसको उसका खाए हुए जो fodder है या जो भी चारा है उसको पचाने में अगर उसको कोई मदद कर दे तो पशु का इसमें जो शारीरिक जो मतलब बल कहें या जो इसकी जो अंदर की जो पावर है वो कम खर्च हो और उस कम खर्च में जल्दी से पशु उसको पचा ले, तो इससे स्वाभाविक है कि दूध अपने आप ही बढ़ेगा। ये आप खुद सोच के देखें, अगर पशु उसको आसानी से पचा लेता है और उसको जल्दी से पचा कर और उसको दूध में जल्दी कन्वर्ट करेगा तो इससे स्वाभाविक है कि आधा से एक किलो दूध तक आप इसको इजाफा आराम से कर सकते हैं। और इसका जो खर्चा है वो मात्र पंद्रह से बीस पैसे प्रति लीटर आता है। तो इतना सस्ता और इतना अच्छा जो फॉर्मूला है आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा और मेरे द्वारा आजमाया गया, क्योंकि मैं आपको वही चीज़ बताता हूँ जो मैंने खुद आजमाई है। तो ये मैंने आजमा के देखी है और मैंने ये भी देखा है कि आधा से एक किलो दूध में फ़र्क ज़रूर आता है। आप इसको इस्तेमाल करके देखें, ये किसी कंपनी का प्रचार नहीं है, आप घर में ही खुद बना सकते हैं। मार्केट में मिलने वाले जितने भी प्रोडक्ट हैं और वो दावा करते हैं कि दूध बढ़ाएं, तो कहीं ना कहीं उसमें केमिकल या और चीज़ें प्रयोग होती हैं। इसमें कोई केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया है। दोस्तों नमस्कार, आपका एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel धेनु धन में। तो दोस्तों, जैसा कि हमारा प्रयास रहता है कि किसान और जो पशुपालकों के हित में और उनको कोई ऐसी वीडियो लाएं जो उनको फ़ायदेमंद, उनके लिए फ़ायदेमंद साबित हो और पशुओं के लिए भी फ़ायदेमंद साबित हो, तो आज हम ऐसे ही एक विषय पे बात करने वाले हैं कि जिससे हमारे पशुओं की जो पाचन क्रिया है वो भी अच्छी रहे और उनका हाजमा भी दुरुस्त रहे और उनका दूध भी बढ़े। आज हम ऐसे ही एक मिश्रण की बात करेंगे जो आप आसानी से घर में ही बना सकते हैं। तो आइए आपको हम समझाते हैं उसको कैसे बनाना है। बेकरी जो प्रोडक्ट्स हैं उनमें Yeast डला होता है, तो कहीं ना कहीं ये हमारे पाचन तंत्र को भी दुरुस्त करता है। तो आइए हम बात करते हैं कि ये पशुओं में कैसे फ़ायदेमंद साबित होता है और इसको बनाने की विधि क्या है। तो जैसा कि आप यहाँ देख पा रहे हैं हमारे, तो दोस्तों इसमें कुछ जो सामग्री लगेगी वो आप आसानी से आपको घर पे ही मिल जाएगी, सिवाय एक या दो चीज़ों को छोड़कर। तो आप ये देख सकते हैं ये गुड़ है जो आप सब जानते हैं कि हम पशुओं को वैसे भी देते हैं कि भाई इससे इनका जो हाजमा दुरुस्त करने में मदद करता है। तो ये जो मिश्रण है हम पाँच किलो के आसपास बनाएंगे क्योंकि मेरे पास सिर्फ एक गाय है। अगर आप इस मिश्रण को अपने किसी फार्म के लिए या किसी बड़े हर्ड के लिए या जिसके पास ज़्यादा पशु हैं उसके लिए बनाना चाहते हैं तो इसी अनुपात में आप इसको बढ़ा भी सकते हैं। तो अभी हम पाँच लीटर के लिए बना रहे हैं। तो ये आप देख सकते हैं ये सौ से डेढ़ सौ ग्राम के करीब गुड़ है और पचास ग्राम जो है नमक है।
और आटा लगभग आधा किलो के करीब आटा है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर। और ये है Yeast, जो आपको किसी भी, थोड़ा पास से दिखाएं, ये Yeast आप देख सकते हैं, ये मैंने ऑनलाइन मंगवाया है। तो ये करीब करीब डेढ़ सौ रुपये का आ, है और इसका वेट लगभग पच्चीस से तीस ग्राम है, पिछहत्तर ग्राम है। तो ये आपको आसानी से अपने यहाँ बेकरी पे बेकरी से भी मिल सकता है। और ये दो तरह का आता है, एक ड्राई Yeast आता है और एक जो है आपको गीला Yeast, मतलब कि जो बेकरी से आप ले सकते हैं। वैसे ड्राई Yeast भी इसमें काम करता है। तो अभी हम आपको दिखा रहे हैं, ये आप देख सकते हैं, ये थोड़ा सा आपने गुनगुना पानी लेना है, आप देख सकते हैं ये गुनगुना पानी लेना है। और अब इस मिश्रण को हम आपको बना के दिखाएंगे। तो ये मेरे पास बोतल है जिसमें मैं हर बार इसी में बनाता हूँ। तो आप देख सकते हैं इसमें हमने थोड़ा सा Yeast जो है अंदर छोड़ के रखा हुआ है, ताकि जो जीवाणु है, जो सूक्ष्म जीवाणु, जो बैक्टीरिया हैं, जो कि पशु के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं, और यही जो बैक्टीरिया है, यही जो बैक्टीरिया है ये अंदर जाके उसके जो पाचन क्रिया है उसको दुरुस्त करते हैं। और पाचन क्रिया अगर दुरुस्त होगी तो ये स्वाभाविक सी बात है कि पशु का दूध भी बढ़ेगा। तो इस चीज़ को अगर हम समझें कि पशु का अगर पाचन क्रिया अगर अच्छी होगी और वो अच्छे से पचा पाएगा, और ऐसा कोई एंजाइम जो उसको उसका खाए हुए जो fodder है या जो भी चारा है उसको पचाने में अगर उसको कोई मदद कर दे, तो पशु का इसमें जो शारीरिक जो मतलब बल कहें या जो इसकी जो अंदर की जो पावर है वो कम खर्च हो, और उस कम खर्च में जल्दी से पशु उसको पचा ले, तो इससे स्वाभाविक है कि दूध अपने आप ही बढ़ेगा। ये आप खुद सोच के देखें, अगर पशु उसको आसानी से पचा लेता है और उसको जल्दी से पचा कर और उसको दूध में जल्दी कन्वर्ट करेगा, तो इससे स्वाभाविक है कि आधा से एक किलो दूध तक आप इसको इजाफा आराम से कर सकते हैं। और इसका जो खर्चा है वो मात्र पंद्रह से बीस पैसे प्रति लीटर आता है। तो इतना सस्ता और इतना अच्छा जो फॉर्मूला है आज हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो आइए अब हम इसको बनाने की विधि जान लेते हैं। तो इसमें सिर्फ कुछ नहीं करना किसानों ने, इसमें आप जो गुनगुना पानी कर लें और इसमें आप आटा आटा डाल दें, ये सारी चीज़ें इसमें मिक्स करनी है। और तो आटा जो है हमने ढाई सौ से तीन सौ ग्राम इसमें डाला है। तो ऐसे ही अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो उस अनुपात को ज़्यादा कर लें। और गुड़ जो है अगर बारीक पिसा हुआ ले तो अच्छा है, और नहीं तो ये भी चलेगा। मैं इसमें गुड़ भी डाल देता हूँ। सौ से डेढ़ सौ ग्राम मैंने गुड़ डाला है। और ऐसे ही इसमें आप नमक डाल दें। ये पचास ग्राम नमक है पाँच लीटर के लिए। मैंने मात्र पचास ग्राम नमक इसमें डाल दिया है। और ऐसे ही जो ये Yeast है, Yeast को आपने मात्र एक ग्राम इसमें डालना है। ये एक ग्राम ही काफ़ी है। ये आप देख सकते हैं, इतनी ही मात्रा पर्याप्त है पाँच लीटर के लिए। और ऐसे ही अगर आप ज़्यादा बना रहे हैं तो उसी हिसाब से आप इसको इसको बढ़ा लें। तो मैंने इसमें ये ड्राई Yeast जो है इसमें डाल दिया है और इसको अच्छी तरह इसको मिश्रण कर लें। तो इसमें हमने डेढ़ सौ ग्राम जो है गुड़ डाला है और तीन सौ ग्राम के आसपास आटा डाला है और नमक डाला है। तो जो ये ड्राई Yeast है, जो इसमें जो जीवाणु इसमें जो बनेंगे, एक्चुअली गुड़ और जो आटा है, गुड़ और आटा इनका खाना है, जो इससे मल्टीप्लाई होंगे। ये गुड़ से और आटे से ये मल्टीप्लाई होते हैं। और थोड़ा सा नमक भी हम इसमें डाल देते हैं ताकि ये पाचन क्रिया में दुरुस्त काम करेंगे। तो इसको हम अच्छी तरह हिला लेते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं। और ये जो कंटेनर है इसमें हम डालेंगे। ये पाँच लीटर का कंटेनर है। मेरे पास एक गाय है तो एक के लिए ये एक हफ्ता तक चल जाता है। इसको ज़्यादा मात्रा में नहीं देना होता। इसको लगभग आपने डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम तैयार होने के बाद डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम आप इसके दाने के अंदर डाल दें, सुबह और शाम। तो उससे क्या होगा कि अंदर इसके जो सूक्ष्म जो पोषक तत्व हैं, जो बैक्टीरिया है, वो अंदर बढ़ जाएंगे और पशु को पाचन करने में बहुत मदद करते हैं। तो अब हमने इसको हिला लिया है, ये लगभग तैयार है, ये घुल गया है सारा। और इसको बनाने के बाद चौबीस घंटे बाद आप इसको प्रयोग में ले सकते हैं। तो ऐसे ही मैं अब आप देखिए, ये मैं इसको इसके अंदर डाल देता हूँ। ये आप देख पा रहे हैं, मैं इसको इसके अंदर डाल रहा हूँ। आप इस पूरे मिश्रण को इसके अंदर डाल दें। ये पानी गुनगुना होना चाहिए, ये आप ध्यान रखें। ज़्यादा गर्म भी ना हो और ठंडा भी ना हो।
अब ये जो गुड़ जो बचा हुआ है ये मैं सारा इसके अंदर डाल देता हूँ। इसको चौबीस घंटे का समय लगेगा इसको बनने के लिए। ये मैंने सारा इसमें डाल दिया है। अभी हम इसमें कुछ ठंडा पानी भी मिला देंगे। इस कंटेनर को फुल भर लेंगे। ये मैं ठंडा पानी ले रहा हूँ कुछ, क्योंकि पानी हमने थोड़ा गर्म लिया था तो अभी वो टेम्परेचर भी उसका मेंटेन हो जाएगा। तो ये आप देख सकते हैं। और एक बात का विशेष ध्यान रखें कि ये जो बॉटल है या जो भी आपका कंटेनर है, आप अगर बड़ा कंटेनर ले रहे हैं तो ऐसा कोई कंटेनर लें जिसका ढक्कन ऊपर से बंद हो सके और बिल्कुल एयर टाइट भी ना हो और ऐसा भी ना हो कि वो खुला हो। खुले बर्तन में इसको नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि इसके अंदर जो क्रियाएं होती हैं और जो गैस जो उत्पन्न होती है, जो बनती है, उसके लिए ऊपर से ढक्कन जो है बंद होना चाहिए। बिल्कुल एयर टाइट भी ना हो, इसको हल्का सा लूज छोड़ दें और जो ये जो भी कंटेनर लें आप उसको थोड़ा सा खाली रखें, क्योंकि इसमें जो प्रेशर बनता है तो इसमें ज़्यादा प्रेशर होने की वजह से डब्बे का ढक्कन भी खुल भी सकता है। इसमें काफ़ी प्रेशर बनता है क्योंकि इसमें कार्बन डाइऑक्साइड जो गैस है वो भी इसमें बनती है। तो ये जो कंटेनर है उसको थोड़ा खाली रखें और ढक्कन को बंद करें और हल्का सा ढीला रहने दें, ताकि अगर इसमें ज़्यादा गैस बन जाए तो वो बाहर निकल सके। तो ये आप अपने पशुओं को दें। और ये हमारे पास कुछ तैयार जो एंजाइम है जो पशुओं को मदद करता है, जो Yeast है, बेसिकली इसको हम Yeast कहेंगे। तो ये हमारे पास एक तैयार बोतल में रखा हुआ है और ये कुछ ऐसे रंग का आपको देखने को मिलेगा। ये आप देख सकते हैं, ये ट्रांसपेरेंट बोतल है, मैंने आपको दिखाने के लिए ही रखा हुआ है। तो तैयार होने के बाद ये ऐसे कलर का दिखेगा और इसका हम ढक्कन खोलें तो इसमें थोड़ा सा प्रेशर होता है। देखिए आप, हल्का सा प्रेशर प्रेशर ये देखिए प्रेशर होता है इसमें, आप देख सकते हैं हल्का सा इसमें से थोड़ा सा धुआं भी निकलता हुआ, लेकिन ठीक है, ये अपना काम बिल्कुल अच्छी तरह से करता है। इसमें थोड़ा प्रेशर भी बनता है, तो आप समझ लें कि ये तैयार है बनकर। तो इसमें चौबीस घंटे लगते हैं और अपने पशुओं को आप ढाई सौ ढाई सौ ग्राम एक दिन, एक पशु के लिए ढाई सौ ग्राम काफ़ी है। अगर आपके पास ज़्यादा पशु हैं तो उस हिसाब से इसको आप मल्टीप्लाई करके और कैलकुलेशन करके आप डाल सकते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छा और मेरे द्वारा आजमाया गया क्योंकि मैं आपको वही चीज़ बताता हूं जो मैंने खुद आजमाई है। तो ये मैंने आजमा के देखी है और मैंने ये भी देखा है कि आधा से एक किलो दूध में फ़र्क ज़रूर आता है। आप इसको इस्तेमाल करके देखें, ये किसी कंपनी का प्रचार नहीं है, आप घर में ही खुद बना सकते हैं। मार्केट में मिलने वाले जितने भी प्रॉडक्ट हैं और वो दावा करते हैं कि दूध बढ़ाएं, तो कहीं ना कहीं उसमें केमिकल या और चीज़ें प्रयोग होती हैं। इसमें कोई केमिकल का इस्तेमाल नहीं किया गया है। Yeast जो है आप बाज़ार से ले सकते हैं, बाकी चीज़ें आपके घर में ही उपलब्ध हैं, तो आप आसानी से इस Yeast को तैयार कर सकते हैं और अपने पशुओं को दे सकते हैं। उनका हाजमा और उनका दूध हर तरीके से उनको लाभ ही लाभ होगा। तो मिलते हैं अपनी एक अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।